ओके, तो चलिए दोस्तों अब हम लोग देखते हैं आज। अ, अभी बहुत सारे लोग ने ITR फिल किया होगा। ITR फिल करने में आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग को इंटीमेशन आ रहा है ITR की टीम से, Incometax डिपार्टमेंट की टीम से। तो मुझे एक सैम्पल ईमेल आया था ये वाला, तो मैं एकदम से देखा कि क्या करना है भाई, यानी कि दो तीन मिनट तो पहले सोचता रहा कि ऐसा क्या करना है, फर्स्ट टाइम हुआ था ये। आजकल सब ऑनलाइन अपने हाथ से फिल करते हैं तो हो सकता है कि कुछ डिटेल गलत हो जाए, तब ये ईमेल आता है। तो ये ईमेल आने के बाद आपको चेक करना है कि ये पहले तो आप वेरीफाई कर लीजिए कि ईमेल और आपका जो आया हुआ है ITR इंटीमेशन वो सही सही है कि नहीं है। तो ईमेल आईडी आप वेरीफाई कर लीजिए, ये ईमेल आईडी होनी चाहिए। और जो इंटीमेशन है उसमें एक पीडीएफ फाइल होगी, वो पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर लीजिए। पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद आपको उसमें आप देख लीजिए कि सब कुछ डिटेल्स करेक्ट है या नहीं है। ओके, सो सबसे पहले आप चेक कर लीजिए, आप इसमें पीडीएफ फाइल होगी, पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद आपको पता चलेगा कि वो पीडीएफ फाइल में आईडी पासवर्ड दे दीजिए, जो भी आ, आपका होता है पैन कार्ड और डेट ऑफ बर्थ का कॉम्बिनेशन। देन उसमें आप वेरीफाई कर लीजिए कि ये डिटेल सही है या नहीं है। अगर डिटेल इनकरेक्ट है तो आप स्टेप नंबर टू थ्री फोर फाइव मैंने यहाँ पे डिसाइड कर लिए, step one two three four five, five steps में डिवाइड कर दिया हाउ टू इसको करेक्ट करना है। अगर कुछ इन्फॉर्मेशन गलत होती है, मेरे केस में टेन नंबर गलत हो गया था डिटेक्टर का, तो मैंने टेन नंबर करेक्ट किया यहाँ पर डिटेक्टर का। आपके इसमें हो सकता है और कुछ प्रॉब्लम हो तो यू टू आइडेंटिफाई इट, और आपको वो आइडेंटिफाई करके करेक्ट करना पड़ेगा। तो चलिए आइए, ठीक है। और अगर कुछ भी गलत नहीं है और तब भी आपको लगता है कि नहीं आपने जो डिटेल भरी है वो सही है, तो वो आप डायरेक्टली उसको सबमिट कर सकते हैं फिर से रिफंड के लिए। तो चलिए आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टेप में कैसे क्या करना है। तो मैं आपको कंटिन्यू बताता हूँ स्टेप स्टेप्स पूरी पूरी। ओके, तो चलिए आइए चेक करते हैं यहाँ पे स्टेप्स हम लोग बताता हूँ मैं आपको स्टेप्स कौन कौन सी है। तो यहाँ पे मैंने फाइव स्टेप्स में उसको डिवाइड कर दिया है। ओके, तो पहला तो सबसे पहले आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कि यहाँ पे स्टेप्स जो मैंने दिए, मेरे केस में क्या होता है, जब मैंने पीडीएफ डाउनलोड करी थी तो मैंने यहाँ पे चेक किया कि टेन नंबर मेरे इसमें और यूज़र जो वहाँ पे टेन नंबर डाला हुआ था फॉर्म में जो टेन नंबर था वो डिफरेंट था, तो मुझे उसको करेक्ट करना था। तो उसके लिए फिर मैंने एनालिसिस किया बहुत, तो मुझे पता चला कि ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। मैंने ऑलमोस्ट एक हफ्ते इसके ऊपर स्पेंड कर दिए, देन मुझे सॉल्यूशन मिला कि कैसे इसको करना है। ओके, सो मैं वही आपके साथ शेयर करता हूँ ताकि आपको वो सेम प्रॉब्लम ना हो, एटलीस्ट कुछ तो सॉल्व हो, आपका फिफ्टी परसेंट काम ईजी हो जाए। ठीक है, तो, तो ये मेरी फोर स्टेप, मेरे फाइव स्टेप है। तो वन स्टेप तो वही आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है, चेक करना है करेक्ट डेटा करेक्ट है या नहीं है। अगर डेटा करेक्ट है तो उसके लिए मैं बताऊंगा कहाँ पे कौन सी स्टेप डायरेक्टली एग्जीक्यूट करनी है। अगर इनकरेक्ट है तो हम लोग स्टेप नंबर टू से स्टार्ट करते हैं। स्टेप नंबर वन, पीडीएफ डाउनलोड कीजिए, वेरीफाई कीजिए क्या करेक्ट है या नहीं है। स्टेप नंबर टू, अब स्टेप नंबर टू अगर आपकी फाइल इनकरेक्ट है तो आपको ये utility डाउनलोड करनी पड़ेगी। तो डाउनलोड द utility यहाँ पे आप देख सकते हो, आपको ये साइट दी है मैंने यहाँ पे income tax government dot portal की, इस पर जाइए। इस पर जाने के बाद आपको यहाँ पे डाउनलोड्स दिखेगा, डाउनलोड्स पे क्लिक कीजिए। डाउनलोड क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे तीन चीज़ें दिखेगी, tax return, tax form and utility. तो आपको आ, हम लोग Income tax रिटर्न पे जाते हैं। यहाँ पे Income tax रिटर्न में जाने के बाद आपको असेसमेंट ईयर चेक करना है। तो मेरे इसमें इक्कीस बाईस था, मैंने इक्कीस बाईस सेलेक्ट किया और यहाँ पे कॉमन utility है, तो कॉमन utility मैंने डाउनलोड कर ली। यहाँ पे ये जिप फाइल होती है, जिप फाइल डाउनलोड करने के बाद आप उसको एक्सट्रैक्ट कर लीजिए। एक्सट्रैक्ट करने के बाद इसमें चार फोल्डर, चार अलग अलग फाइल आ जाएगी, E X C, dot block map, dot JSON और वाई एम एल।
ओके, तो now you can be go ahead and maybe जो ई एक्स फाइल है उसको एग्जीक्यूट कीजिए। तो ई एक्स फाइल को एग्जीक्यूट होने में uh, तीन से चार मिनट लगेंगे, उसको आराम से एग्जीक्यूट होने जी होने दीजिए। एक बार वो एग्जीक्यूट हो जाएगी तो आपको ये स्क्रीन अपेयरिंग होगी वहाँ पे। तो ये स्क्रीन अपेयर होगी यानी कि स्टेप नंबर टू कंप्लीट हो गई है, आपने utility डाउनलोड कर ली है। ओके, नाउ अब अभी हम लोग आते हैं स्टेप नंबर थ्री पे। तो utility डाउनलोड करके आप यहाँ पे छोड़ दीजिए स्टेप नंबर टू को एज इट इज़. अब हम लोग आते हैं स्टेप नंबर थ्री पे। अब क्या होगा कि हम लोग जब भी यहाँ पे आप देखेंगे फाइल रिटर्न्स और ये सब ऑप्शन है स्टेप नंबर टू के एंड में, तो हम लोग के लिए उसके सबसे पहले आप तो हम लोग स्टेप नंबर थ्री आते हैं, यहाँ पे हम लोग जेसन फाइल डाउनलोड करेंगे। तो जेसन फाइल कहाँ पे मिलेगी? तो जेसन फाइल आपने जो भी earlier I T R return file किया था उस वहाँ पे उस साइट पे जाइए। ओके, तो आप ITR रिटर्न फाइल पे जाएंगे, यहाँ पे आपको आईडी पासवर्ड लेके लॉगिन करना पड़ेगा। आप लॉगिन कीजिए इंडिविजुअल में जाके, फिर उसके सर्विसेज में जाइए। सर्विसेज में जाने के बाद यहाँ पे रेक्टिफिकेशन का ऑप्शन, रीसर्टिफिकेशन का ऑप्शन आएगा। रीसर्टिफिकेशन के ऑप्शन में जाइए, वहाँ पे क्लिक कीजिए services recertification and then click on the new new request. तो न्यू रिक्वेस्ट क्लिक करने के बाद आपको ये यूआई अपेयर होगा, न्यू रिक्वेस्ट जो भी है। यहाँ पे फिर से आपको ईयर सेलेक्ट करना पड़ेगा। ईयर मेरे इसमें इक्कीस बाईस था, मैंने इक्कीस बाईस सेलेक्ट किया। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे ये वाला विंडो आ गया। विंडो होने के बाद मैंने कंटिन्यू किया। कंटिन्यू करने के बाद वहाँ पे दो ऑप्शन आपको बताता है, reprocess the return and return data correction offline. तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि स्टेप नंबर, अगर आपके इसमें सब कुछ सही है और आपको डायरेक्टली सबमिट करना है अगेन रिफंड के लिए, तो आप फिर से इसको डायरेक्टली जो ऑप्शन वन है रीप्रोसेस द रिटर्न उसको सिलेक्ट कीजिए और सबमिट कर दीजिए। तो आपके इसमें सब कुछ डेटा करेक्ट है एज इट इज़ आप सपोज करके सबमिट कर सकते हैं। बट अगेन आप वेरीफाई कीजिए, अगर Incometax डिपार्टमेंट रिटर्न किया है तो कुछ ना कुछ डेटा करेक्ट गलत होगा उसमें, तो एक बार आप क्रॉस वेरीफाई कीजिए, टाइम लीजिए, तीस दिन का टाइम होता है और उसको टाइम लीजिए और वेरीफाई कीजिए, देन आप उसको डायरेक्टली सबमिट कीजिए। अदरवाइज अगर आपको एरर मिल जाती है कि कहाँ पर एरर हुई है तो आप सेकेंड ऑप्शन में जाइए, return data return data correction offline में, इसको सिलेक्ट कीजिए। इसको सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ये नया विंडो ओपन होता है। नए न्यू विंडो में आप लोग देखोगे यहाँ पे रीसर्टिफिकेशन का रीज़न देना पड़ता है और यहाँ पे आप ये देखिए राइट साइड में, राइट साइड में आपको download I T R X M L JSON option दिख रहा है, यहाँ से आप डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद आप डाउनलोड करने के बाद आपको ये विंडो ये अपेयरिंग होगी। तो ये स्टेप नंबर थ्री भी कंप्लीट हो गई, डाउनलोड द जेसन, इसको आप सेव कर लीजिए। नाउ स्टेप नंबर फोर पे आते हैं। तो स्टेप नंबर फोर अगेन हमारी स्टार्ट होती है स्टेप नंबर टू पे, जहाँ पे हमने एंड किया था। तो आप देखिए ये हमने एक utility ओपन कर ली थी, तो वही utility से हम लोग कंटिन्यू करते हैं, कंटिन्यू आफ्टर स्टेप टू। तो यहाँ पे फाइल रिटर्न, फाइल रिटर्न के बाद आप यहाँ पे जाइए इंपोर्ट ड्राफ्ट ITR फील्ड, और यहाँ पे आपको ये थर्ड ऑप्शन सेलेक्ट करना है, import draft ITR field in online mode और import JSON generated from the Excel और एचटीएमएल utility, ये ऑप्शन लेंगे। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करोगे नेक्स्ट बटन पे यहाँ पे अटैचमेंट का ऑप्शन आएगा। अटैचमेंट ऑप्शन आने के बाद यहाँ पे जो भी आपने जेसन डाउनलोड की थी स्टेप नंबर थ्री में, वो जेसन यहाँ पे अपलोड कर दीजिए। जेसन अपलोड करने के बाद आपको कंटिन्यू कंटिन्यू करके इस टाइप से आएगा, personal detail, gross income, deduction paid और टैक्स लाइबिलिटी करके। तो आप ये सारी चीज़ों को कंफर्म कर दीजिए। जहाँ पे आपको जिस भी मोड में चेंजेस करने हैं वहाँ पे मेरे इसमें डिटेक्टर पिन जो टेन नंबर था वो वो करेक्ट करना था तो मैंने उसको टोटल उसको टैक्स पैड में जाके करेक्ट किया था। तो वहाँ पे आपको बहुत ईजी है यू आई है आपकी क्योंकि बस कंफर्म कंफर्म करते जाइए, आप आगे आगे चलते जाएंगे। ये हो गई स्टेप नंबर फोर कंप्लीट। अब ये जो आप यहाँ पे कंप्लीट करोगे उसके बाद आपको लास्ट में एक जेसन डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। जब आप इसको कंफर्म कर दोगे यहाँ पे, जब स्टेप नंबर फोर में कंफर्म करने के बाद आपको डाउनलोड यहाँ से अगेन एक जेसन डाउनलोड करनी है utility से, offline Utility से, स्टेप नंबर फोर पॉइंट फोर के बाद में। स्टेप में भी you can be consider step four point five JSON download फिर से कीजिए। जो जेसन डाउनलोड होगी वहाँ पे अब हम लोग स्टेप नंबर, जो स्टेप नंबर थ्री था जहाँ पे हमने एंड किया था, जहाँ से हमने जेसन डाउनलोड करी थी, अब यहाँ पे एक अटैचमेंट का बटन है लेफ्ट साइड में कॉर्नर में, तो वहाँ पे अटैच फाइल का ऑप्शन है, तो वहाँ पे आप अटैच फाइल का ऑप्शन हिट कीजिए। ये देखिए मैंने अटैच फाइल का ऑप्शन अटैच किया जो मैंने स्टेप नंबर यहाँ से डाउनलोड करी थी स्टेप नंबर फोर से लास्ट। तो वहाँ पे मैं यहाँ पे जो जेसन है वो डाउनलोड करके उसको यहाँ पे अटैच करना है वापस। तो यहाँ तो ये आपका सक्सेसफुली वैलिडेट हो जाएगा और आपको यहाँ पे रिमार्क कमेंट देना है और इसको सबमिट कर देना है। तो ये सिंपली स्टेप्स हैं। तो आपको दो बार जेसन डाउनलोड करनी है, एक बार जेसन incometax की साइट से डाउनलोड करनी है उसको utility. ओके, तो ओवरऑल प्रोसेस मैं आपको समझा देता हूँ क्या है। ये सिंपली बहुत सिंपल प्रोसेस है। ओवरऑल क्या करना है आपको, फर्स्ट आप utility utility डाउनलोड करनी है incometax की साइट से। Utility डाउनलोड करने के बाद उसमें ई एक्सी फाइल रन करनी है। ई एक्सी फाइल करने के बाद आपको जो जेसन फाइल अवेलेबल है, एग्जिस्टिंग जेसन फाइल जो एरर वाली है, वो incometax की गवर्नमेंट की साइट से डाउनलोड करनी है। अगर एक बार वो डाउनलोड होगी आपको utility में वो फाइल अपलोड करनी है, उसको करेक्ट करना है। फिर offline Utility से अगेन जेसन फाइल डाउनलोड करनी है और उसको incometax की साइट पे ऑनलाइन उसको अगेन अपलोड करना है और सबमिट कर देना है रीसर्टिफिकेशन के लिए। तो ये इस रीसर्टिफिकेशन की पूरी प्रोसेस है। होप आपको वीडियो समझ में आया हो और अगर कोई कंसर्न हो कुछ हो तो आप डायरेक्टली मुझे मैसेज या कमेंट कर सकते हो इस वीडियो के एंड में। Thank you, thank you for watching, thanks, bye bye.